नमस्कार दोस्तों, स्वागत आपका एक और नई वीडियो में। बात करेंगे हरियाणा सरकार की तीन मुख्य योजनाओं के बारे में, आपको जानकारी दी जाएगी। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, ऐसी ही मुख्य जानकारी हम आपके साथ शेयर करते रहते हैं। तो प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना गैस का इस्तेमाल बढ़ाने पर चल रहा मंथन। प्रदेश में दो लाख सतासी हज़ार उपभोक्ताओं ने साल में तीन सिलेंडर भी नहीं भरवाए हैं। गरीबों को एक और सिलेंडर देने की तैयारी चल रही है सरकार की। कीमत बढ़ने से भी जो है दूरी बनाई है। क्यों? क्योंकि पाँच सौ तेरह रुपये का सिलेंडर की घोषणा की गई थी मई 2016 में, लेकिन अब जो है कीमत बढ़ा दी गई है और तीन सौ रुपये सब्सिडी ज़रूर मिलती है, लेकिन कीमत बढ़ाने के कारण पहले तो जो है पैसा पूरा देना पड़ता है, उसके बाद तीन सौ रुपये सब्सिडी मिलती है। और यह योजना है, योजना क्या है इसके बारे में यहाँ पे देख सकते हैं। तो केंद्र सरकार ने एक मई 2016 से प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना शुरू की थी, जिसके तहत गरीब महिलाओं को एक सिलेंडर के साथ फ्री एलपीजी कनेक्शन दिया जाता है। योजना के तहत नौ लाख चौदह हज़ार छः सौ पचहत्तर कनेक्शन दिए गए। राज्य सरकार सब्सिडी देने लगी तो एक लाख अट्ठासी हज़ार तीन सौ चार कनेक्शन और हो गए। इन जिलों में सबसे ज़्यादा घटा सिलेंडर गैस, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं लिस्ट के हिसाब से नूह में सैंतीस हज़ार आठ सौ चार सिलेंडर घटे हैं, सिरसा में बत्तीस हज़ार आठ सौ एक और जींद में दस हज़ार नौ सौ इकहत्तर। तो ये लिस्ट भी आप चेक कर सकते हैं। गरीब परिवारों को चूल्हे से के धुएँ से राहत देने के लिए करीब आठ वर्ष पहले प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना में एलपीजी कनेक्शन देने योजना लागू की गई थी, लेकिन दो लाख सतासी हज़ार उपभोक्ताओं ने साल में तीन सिलेंडर भी नहीं भरवाए। यह योजना छब्बीस प्रतिशत से ज़्यादा है। इसे लेकर अब सरकार में मंथन शुरू हो चुका है। सूत्रों का कहना है कि सरकार ऐसे पात्र लोगों को फ्री या कुछ राशि देकर एक और गैस सिलेंडर दे सकती है। तो सरकार इस पर विचार कर रही है कि फ्री सिलेंडर भी दिया जा सकता है। अगली योजना की बात रहेगी, वो रहेगी मुख्यमंत्री शहरी आवास योजना। हरियाणा सरकार का सपना सबका घर हो अपना। तो इन चौदह शहरों के लिए जो है सरकार ने फॉर्म शुरू कर दिए हैं। दस हज़ार रुपये जो है आपको अपना एक मतलब सिक्योरिटी देनी होगी और दस हज़ार प्लाट जो है दिए जाएँगे। पारिवारिक वार्षिक आय जो है एक लाख अस्सी हज़ार तक होनी चाहिए। घुमंतु जाति को प्राथमिकता दी जाएगी। एक मरला यानी तीस वर्ग गज का प्लाट जो है दिया जाएगा। गुरुग्राम, पंचकुला, फरीदाबाद, सोनीपत को छोड़कर बाकी जगह तीस वर्ग गज का दिया जाएगा। निर्माण हेतु जो है एक पॉइंट पाँच मतलब कि डेढ़ लाख रुपया जो है सब्सिडी का भी प्रावधान है। न्यूनतम राशि जो है आपको दस हज़ार रुपये देनी होगी। बुकिंग की अंतिम तिथि पंद्रह फरवरी तक आप बुकिंग करवा सकते हैं और वेबसाइट के माध्यम से ऑनलाइन अपने नक्शे देख सकते हो कि कहाँ कहाँ प्लाट जो हैं देने की इनकी तैयारी है। अगली खबर रहेगी वो रहेगी प्रधानमंत्री फसल बीमा के तहत तीन नई सुविधाएँ शुरू करने जा रही है सरकार। तो इन्होंने तीन नई सुविधाएँ जो शुरू की हैं इसके बारे में आपको बता देता हूँ। एक तो स्ट्रेटलाइज किसान रक्षक हेल्पलाइन नंबर जारी किया गया चौदह हज़ार चार सौ सैंतालीस और पोर्टल लॉन्च किया इसका। और कृषि बीमा सैंड बॉक्स फ्रेमवर्क प्लेटफॉर्म सारथी के नाम से जो है एक इन्होंने बीमा फ्रेमवर्क तैयार किया है और लर्निंग मैनेजमेंट सिस्टम भी तैयार किया इन्होंने। तो ये तीन नए सिस्टम प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना के तहत इन्होंने जोड़ने का काम किया है। तो ये जो तीन जानकारियाँ आपके लिए रहेंगी। प्रधानमंत्री फसल बीमा में जो है आप ये हेल्प ले सकते हैं और मुख्यमंत्री शहरी आवास योजना के लिए आप ऑनलाइन फॉर्म भर सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ से आप जो है कंप्लीट जानकारी इसकी ले सकते हैं। मैं आपको लिंक प्रोवाइड करवा दूंगा, वहाँ से आप जो है कंप्लीट देख पाएंगे कि क्या कुछ मामला है, कैसे आपको ऑनलाइन फॉर्म भरना है। आगे जो उज्ज्वला योजना है, उज्ज्वला योजना के लिए एक फ्री सिलेंडर की और तैयारी चल रही है। सरकार देखो इलेक्शन का दौर है, कुछ भी कर सकती है, आपको पता है। तो इस पर जो है सरकार क्या विचार करती है, क्या मंथन रहता है, इसके बारे में भी अपडेट आपको जल्दी ही मिलेगी। वीडियो आपने देखा, इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद।